हेलो फ्रेंड्स, मैं मोहम्मद जकरिया खान और आप देख रहे हैं Seoni Live और मेरे साथ मौजूद हैं एडवोकेट नवेंदु मिश्रा। पीछे आप ये जो देख रहे हैं दलसागर तालाब, वहां पे पीछे देख रहे हैं दलपत राय, राजा दलपत राय की मूर्ति और ये पिलर। दरअसल नवेंदु मिश्रा, दलसागर तालाब और पिलर, इनका भी एक बड़ा जबरदस्त कनेक्शन चल रहा है। बताऊंगा मैं बातचीत में। नवेंदु भाई, थोड़ा सा चूंकि हम लोग बिना माइक के बात कर रहे हैं तो मैं चाहूंगा कि थोड़ा लाउडली बात करें। तो पहली बात ये कि अभी कोर्ट ने, NGT के कोर्ट ने, NGT ने आदेश दिया है कि इन पिलर को गिरा दिया जाए। आपके साथ जब हमने पिछले बार इंटरव्यू किया था तब आपने हमसे आ, कहा था कि बताया था कि किस तरह क्या क्या वजह है जो NGT ने इसे तोड़ने, हम उस तरफ नहीं जाएंगे। आप हमें ये बताइए कि क्या आदेश दिया है NGT ने और क्या क्या चीजें हैं, क्या क्या कार्रवाई होनी है, ये बताइए।
NGT ने अपने इस आदेश में ये बताया कि क्यों जरूरी है वेटलैंड्स का संरक्षण, उसके क्या-क्या प्रावधान हैं, क्या-क्या किया जाना चाहिए स्थानीय सरकारों को और राज्य सरकारों को, केंद्र सरकारों को वेटलैंड्स को बचाने के लिए।
जी। जी।
सी स्पेसिफिकली इस मामले में तीन प्रमुख आदेश नगर पालिका को दिए। पहला आदेश, इसकी पेरीफेरी और इसके आसपास जितना भी अतिक्रमण, एनक्रोचमेंट है, जो वेस्ट यहाँ पर आप देख रहे होंगे, वेस्ट बहुत सारा डंप है, ये सब कुछ, और अनट्रीटेड वाटर की सप्लाई, इसको रोके जाने का,
मतलब जो गंदा पानी आता है जिसको आम भाषा में बोले, उसकी सप्लाई और ये जो कचरा है ये साफ होना है,
रोके जाने का, ये साफ होना और आसपास जितना भी अतिक्रमण या परमानेंट कंस्ट्रक्शन है उसको सबको डिमोलिश करना। दूसरी बात कहा है कि ये जितने भी पिलर्स खड़े हुए हैं, कोई कंस्ट्रक्शन ना किया जाए, एनी काइंड ऑफ कंस्ट्रक्शन पे रोक है, और जितने पेड़ पिलर्स खड़े हुए हैं इन सबको डिमोलिश करने का आदेश है। तीसरी बात उसने कहा है कि सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के डायरेक्टर, एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री के एक रिप्रेजेंटेटिव और इसके साथ वाटर जो वाटर क्वालिटी मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट है उसके लोग मिलकर ये यहाँ पर आकर इन्वेस्टिगेट करेंगे कि यहाँ क्या पर्यावरणीय क्षति हुई है और उस पर्यावरणीय क्षति पे क्या मुआवजा बनना चाहिए, जो वो निर्धारित करके कोर्ट को बताएंगे। और ये सारा काम एक महीने के अंदर होना है, जिस दिनांक पे कोर्ट ने आदेश जारी किया है। तो कोर्ट ने आदेश 9 जुलाई को किया है और 9 अगस्त तक ये सारी रिपोर्ट्स कोर्ट के सामने पेश होनी है।
एक बात मुझे आपसे पूछनी थी ये सारी बात में कि पिलर को तोड़ने की बात आई और जब आपने ये इन चीजों को इस पे मतलब आपने जब NGT के पास गए रोक लगी, तो एक बात बड़ी चर्चा का विषय रही कि Seoni में कुछ भी होता है लोग आ जाते हैं रोक लगाने के लिए और इससे Seoni में विकास नहीं होता। कुछ तो हो रहा था, वो भी नहीं हो रहा है।
देखिए, विकास की अपनी एक परिभाषा होती है और जिस जगह हम खड़े हैं, ये हमारे पूर्वजों द्वारा दी गई हमारे लिए एक धरोहर है और इस तरीके के निर्माण कार्य करके हम इस धरोहर को नुकसान पहुँचाने की तरफ़ आगे बढ़ रहे हैं।
जी। जी।
हम अपने पास में एक विकास की उदाहरण बुधवारी तालाब देख सकते हैं, जो कचरे का ढेर में परिवर्तित हो गया है। मंगलीपेट के पीछे जाएँगे, एक तलैया हुआ करती थी जो गायब है। दलसागर के पीछे एक तलैया हुआ करती थी, वो गायब है। पुलिस ग्राउंड में एक और तालाब हुआ करता था, उसकी हालत खराब है। तो हम अपने लिए हमारे पूर्वजों द्वारा दी गई धरोहरों को बचा नहीं पा रहे, विकास के नाम पे इस तरीके से धज्जियाँ उड़ा रहे। तो मैं, मेरा पूरा प्रयास था कि दलसागर को अगला बुधवारी बनने से रोका जाए, क्योंकि अगला जो काम नगर पालिका करने वाली थी एमएलबी साइड में दुकानें काटने का काम करने वाली थी। और अगर वो दुकानें कटती तो धीरे धीरे दलसागर बन जाता बुधवारी तालाब, जो मैं होते नहीं देख बिल्कुल कचरा डंप होता।
मतलब कचरा डंप होता। अच्छा अच्छा आपने NGT के जो आदेश की बात की उसमें मुख्य बात जो मुझे लगी मतलब अगर आपके पिलर से हट के बात करें तो शहर का जो गंदा पानी आ रहा है क्या उस पे कुछ सक्रियता से कुछ काम?
देखिए NGT ने अपने पुराने आदेशों में भी इसी केस में कहा है कि एक सीवर सीवर ट्रीटमेंट प्लांट नगर पालिका को स्थापित करना है, जिसके लिए उस पर जुर्माना भी किया जा चुका है चार करोड़ अस्सी लाख का। नगर पालिका ने अभी तक ऐसा कोई प्रस्ताव सीवर ट्रीटमेंट प्लांट के लिए नहीं रखा है। नगर पालिका हमारी इतनी बेसुध है कि दलसागर के बाजू में जो अभी आप नाला मॉडल रोड से जाते मिल देख रहे हैं, ये नाले की ज़मीन आगे जाकर गायब हो गई है, बिक गई है एक प्राइवेट डेवलपर को, जहाँ नाला बनने नहीं दिया जा रहा है, स्टे लगा दिया गया था।
जब जी जी।
तो ये इतनी बेसुध नगर पालिका है और वो कह रही है कि हम ट्रीटमेंट प्लांट लगाएँगे।
अच्छा मेरी एक बात आपसे यहाँ पूछनी थी कि ये जो आप देख रहे हैं पिलर्स वगैरह ये सारी चीजें जब इन पर रोक लगी तो रोक लगने के बाद क्या किसी तरह का आपके साथ कुछ ऐसा आ, वो कोई ऐसा व्यवहार हुआ क्या कि जिससे आपको लगा हो कि नहीं यार ये करने की वजह से हो रहा है?
अच्छा हाँ। देखिए, नगर पालिका को, नगर पालिका इस केस में नौ तारीख को, नौ जुलाई को आदेश हो चुका था। नगर पालिका ने उस दिन से आज दिनांक तक कोई काम नहीं किया था इनको तोड़ने का। 22 तारीख को मेरे द्वारा नगर पालिका को रिमाइंडर दिया गया कि कोर्ट ने ये आदेश कर दिया गया है और आपने नहीं किया, और कलेक्टर और नगर पालिका दोनों को किया, क्योंकि ये कोर्ट की अवमानना है। तो मैंने सचेत किया क्योंकि सिवनी के नगर पालिका पे किसी प्रकार का टैक्स लगेगा, पैसा लगेगा, तो ये मेरे लिए नुकसानदायक होता है, क्योंकि मैं अभी सिवनी का नागरिक हूँ, तो मैं नहीं चाहता कि किसी प्रकार का कंटेम्प्ट हो। जब मैंने ये लेटर नगर पालिका को याद दिलाने के दिया, लिए दिया, तो नगर पालिका ने मेरी दुकान को अवैध बताते हुए, मेरी एक छोटी सी दुकान है बुधवारी बाजार में, उस दुकान को अवैध बताते हुए उसके ऊपर डिमोलिशन का एक नोटिस मुझे दे दिया है 187 में बदले की कार्रवाई।
अच्छा मतलब बदले की कार्रवाई। अच्छा एक चीज मुझे पूछना था कि जब ये पूरा प्रोग्राम हो रहा था इसके लिए बाकायदा एक तत्कालीन मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आके इसका उद्घाटन करके गए थे कि Seoni को करोड़ों की सौगात और ये वो ऐसा होगा वैसा होगा। उस वक्त मतलब वर्तमान विधायक और उस वक्त भी जो विधायक थे दिनेश आनंद उन्होंने भी खूब उसको लेकर हल्ला किया था। तो इसको लेकर क्या उनसे भी कुछ बातचीत हुई आपकी?
देखिए, मैंने नगर पालिका को जब इन्होंने इस तालाब को तोड़ा था, इसके पश्चिमी तट को तोड़कर यहाँ का पानी बहाया था, तभी मैंने एक आपत्ति नगर पालिका के सामने पेश की थी कि ये जो काम आप करने जा रहे हैं ये कानूनी वैधानिक रूप से सही नहीं है, आप इस काम में आगे ना बढ़े।
जी।
लेकिन नगर पालिका और हमारे प्रशासन की आदत है कि वो बगैर नियमों को जांचे परखे, बगैर परमिशन लिए अपना काम करने के आदी हैं और वो उसी आदीपन में आगे बढ़ते रहे। इस केस को लगाने के पहले भी मेरे द्वारा नगर पालिका को नोटिस दिया गया। कोर्ट के स्टे के बाद नगर पालिका के द्वारा राजा दलपत शाह की मूर्ति को ऊपर चढ़ाया गया, जो कि अपने आप में कोर्ट के स्टे की अवमानना है, जिसका एक और केस नगर पालिका पे सीएमओ और कलेक्टर Seoni पर लगा हुआ है।
फिलहाल ये थे हमारे साथ नवेंदु मिश्रा जी, जिनसे हम बात कर रहे थे। इन्होंने NGT पे याचिका कर दायर की थी कि किस तरह से एक आर्द्र भूमि में तालाब के अंदर निर्माण किया जा रहा है, जिसके बाद इस पर रोक लगी और अब कोर्ट ने इन्हें तोड़ने के आदेश दिए हैं। हमें बता रहे थे नवेंदु मिश्रा कि किस तरह पर्यावरण के साथ यहाँ खिलवाड़ हो रहा था और भी कई चीजें हैं जिन पर उन्होंने डिटेल हमें बताया। इसके पहले एक बार और हम इनसे चर्चा कर चुके हैं जिसपे उन्होंने इस कानून के बारे में हमें बताया था। हमारी यह बातचीत पर आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में बताएं। यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें, फेसबुक पर पेज लाइक करें, इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करें। फिर मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।